चुनाव के पहले ही ये ऐलान कर देना कि मैं चेयरमैन का प्रत्याशी हूँ, क्या लगता है जनता पर इसका क्या असर पड़ेगा? एक चीज, क्योंकि अभी चेयरमैन का सीट की घोषणा हुई ही नहीं है, महिला होगा, एससी होगा, रिजर्व होगा, क्या होगा, इसके पहले इस तरह का ऐलान करना ओवर कॉन्फिडेंस नहीं दिखता?
नहीं।
तो पैसे वाले होने का नाजायज फायदा आप उठा रहे हैं। तो सिंह साहब कह रहे हैं कि सारा काम हम लोगों ने इस क्षेत्र में किया है, तो सारा काम जब वो कर दिए तो अभी जी भी प्रमुख थी, तो वो क्या कर रही थी जब सब काम सिंह साहब ने ही कर दिया? जी एक आरोप और आप पे बड़ा लग रहा है कि चुनाव अभी शुरू हुई है और जो जीतने वाले प्रत्याशी हैं उन तक आपका टेलीफोन पहुंच जा रहा है कि आप चुनाव जीते, हम आपके साथ हैं, मतलब एडवांस बुकिंग शुरू हो गई है। नमस्कार, D Focus में आपका स्वागत है, मैं हूं हिमांशु। Bokaro शहर के पंचायत चुनाव का लगातार कवरेज कर रहा हूं और Bokaro जिले के चप्पे चप्पे में जाकर आपको प्रत्याशियों से रूबरू करा रहा हूं, जनता से रूबरू करा रहा हूं, आखिर जनता क्या चाहती है। लेकिन आज जो कहानी मैं सुनाने आपको जा रहा हूं, मैं भी चौंक चुका हूं, क्योंकि Bokaro स्टील सिटी में जितने प्रत्याशी हैं उनकी सांसें फूली हुई है। वो कहते हैं कि हिमांशु भाई मेहनत बहुत कर रहा हूं, चुनाव जीतूंगा कि नहीं बड़ा मुश्किल लगता है। कुछ चंद लोग ऐसे हैं जो कहते हैं हिमांशु भाई, धीमी आवाज में कहते हैं, हिमांशु भाई अगर मैं चुनाव जीत गया तो सोच रहा हूं इस बार चेयरमैन की तैयारी कर ही लूं। मैं सुन नहीं पाता, मैं फिर से पूछता हूं उनको कि क्या कहा आपने, तो वो कहते हैं कि चेयरमैन की तैयारी की कर रहा हूं। लेकिन जैसे ही पेटरवार पहुंचा और ये पर्ची मेरे हाथ लगी, मैं देखकर चौंक गया कि कौन वो शख्स है Bokaro जिले में जिसने अपनी पर्ची में ही लिखवा दिया है कि मैं चेयरमैन का प्रत्याशी हूं। जी हाँ, आप ठीक समझ रहे हैं, मैं इस समय जिला परिषद 16 के क्षेत्र में हूं, जहां पर एक प्रत्याशी हैं संजय गुप्ता, जिन्होंने अपने पर्चे पर लिखवाया है कि चेयरमैन प्रत्याशी, मतलब जिला परिषद प्रत्याशी सह चेयरमैन प्रत्याशी। आखिर इतनी ताकत संजय गुप्ता को कहां से मिल गई, किसने इतनी ताकत दे दी उन्हें कि उन्होंने पर्चे पे ही लिखवा दिया कि मैं चेयरमैन का प्रत्याशी हूं। उन्हें ये कॉन्फिडेंस कहां से आया है? मैं दो दिनों से संजय गुप्ता को खोज रहा हूं, जब भी इस जगह पे आता हूं, उनके ये, ये मकान पे पहुंचता हूं तो उनके भाई कहते हैं कि वो क्षेत्र में है, लोगों से मिल रहे हैं। कल रात में भी आया था, नहीं मिल पाया। लेकिन आज उनके एक भाई हैं मनोज गुप्ता, जो प्रमुख भी रहे हैं 2011 से 16 तक, वो हमारे साथ इस समय है बात करने के लिए। मनोज जी से ही जानते हैं। मनोज जी, चेयर आप प्रमुख खुद रहे हैं, चुनाव लड़ना बड़ा कठिन रहा है क्योंकि आपने तो विधानसभा का भी चुनाव लड़ा है, कई बड़े नेताओं के साथ रहा है। चुनाव के पहले ही ये ऐलान कर देना कि मैं चेयरमैन का प्रत्याशी हूं, क्या लगता है जनता पर इसका क्या असर पड़ेगा?
मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो पर्चे पर लिखा गया चेयरमैन प्रत्याशी, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 2011 से 2016 तक मैं खुद पेटरवार प्रखंड का प्रमुख रहा हूँ। 2011 से 2000 मैं 2016 से 2020 तक सीमा देवी जो हमारे अभी वर्तमान में जो प्रत्याशी हैं संजय कुमार गुप्ता जी, उनकी धर्मपत्नी इस पेटरवार प्रखंड की प्रमुख रही हैं। तो जो 10 साल का हम लोगों का सेवा काल है, जो जनता को हमने अपनी सेवाएँ दी हैं, उसके बल पर मैं कह सकता हूँ कि जब मैं यहाँ जिला परिषद से अपने भाई को अगर यहाँ की जनता वोट देती है, जिताती है, तो बहुत ही आत्मविश्वास के साथ मैं कहना चाहता हूँ कि इस क्षेत्र में Bokaro जिला परिषद के क्षेत्र का मैं पूरा भ्रमण किया हूँ, चूँकि मैं विधानसभा भी लड़ चुका हूँ इससे पहले भी, और यहाँ जितने भी जिप प्रत्याशी अभी खड़े हैं, लगभग लगभग सभी जिप प्रत्याशी से मेरा व्यक्तिगत संबंध रहा है। और उस आधार पर उन लोगों से जब मैं संपर्क किया था, उस आधार पर मैं पक्के तौर पर कह सकता हूं कि सभी लोगों ने मुझे आश्वस्त किया है कि भाई आप जीत करके आओ और आप जैसा नेता हमें Bokaro में चाहिए। क्योंकि जब मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, जब 2011 में मैं प्रमुख बना था, व्याप्त भ्रष्टाचार पूरे प्रखंड में थी यहाँ पर, और उस भ्रष्टाचार से लड़ने के लिए हम अपने पूरे टीम के साथ, पूरे पंचायत समिति के टीम के साथ उन भ्रष्टाचारियों का जोरदार विरोध किया था। और इस विरोध के दरमियान ही मुझे जेल की यात्रा करनी पड़ी, लेकिन मैंने कभी भ्रष्टाचार से समझौता नहीं किया।
हमें बताए एक चीज़, क्योंकि अभी चेयरमैन का सीट की घोषणा हुई ही नहीं है, महिला होगा, एससी होगा, रिजर्व होगा, क्या होगा, इसके पहले इस तरह का ऐलान करना ओवर कॉन्फिडेंस नहीं दिखता?
नहीं नहीं नहीं, ये ऑलरेडी चुनाव आयोग द्वारा ये घोषित है, सामान्य कोई भी कैंडिडेट जिला परिषद के चेयरमैन के लिए दावेदारी कर सकता है।
अच्छा, एक और चर्चा है, जब इस जगह पे आपके क्षेत्र में आया तो लोग मुझसे पूछ रहे थे और बता भी रहे थे कि हिमांशु भाई पैसे का गलत प्रयोग किया जा रहा है, संजय गुप्ता और उनके भाई जो मनोज गुप्ता हैं वो पैसे की धौस दिखाकर जनता को प्रभावित करना चाहते हैं, चुनाव को प्रभावित करना चाहते हैं, इसीलिए अभी से ही वो पैसे का बड़ा खेल खेल रहे हैं। तो पैसे वाले होने का नाजायज फायदा आप उठा रहे हैं।
आपने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है, मैं इस सवाल का जवाब आपको देता हूं। मैं कहना चाहता हूं कि मेरी जो जनरेशन है वो यहाँ 1885 से है। 1885 से मैं यहीं पैदा हुआ हूँ। मेरा बचपन बहुत ही गरीबी में गुजरा है। मेरे यहाँ तीन सक, तीन वक्त का खाने का पैसा नहीं था, ये यहाँ के तमाम लोग जानते हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि आज अगर मैं पेटरवार में इतनी बड़ी इंडस्ट्री चलाता हूँ या इतना बड़ा व्यापार चलाता हूँ, तो यहाँ मैंने खून पसीना बहाया है। कोई ठेकेदारी करके, किसी का लूट करके, किसी का भ्रष्टाचार करके ये दौलत नहीं बनाई है। और ये दौलत मैं इस दौलत का सदुपयोग करता हूँ। आपको विगत याद होगा जब कोरोना काल में लोग एक दूसरे से मिलना जुलना पसंद नहीं करते थे, उस वक्त मैं चूंकि हमारे पास कैपेबिलिटी थी, हमारे पास सामर्थ्य था, हमने यहाँ के जनता के लिए अपने घर में हमारे पूरे परिवार के द्वारा, हमारी महिलाओं के द्वारा, हमारे घर के बच्चों के द्वारा राशन किट बनाया जाता था और सुबह उठ करके हम सभी भाई पूरे पेटरवार क्षेत्र में पाँच हजार लोगों के घरों में जाकर के राशन पहुंचाए थे। तो ये अगर ये तो इस क्षेत्र का सौभाग्य है, हमारे जैसे लोग अगर इस क्षेत्र में दस पैदा हो जाएं तो यहाँ से बेरोजगारी दूर हो जाएगी।
तो मनोज जी एक चीज़ और हमें बताएं कि सिंह साहब एक उम्मीदवार हैं आपके और जिनसे कल हम लोग बात कर रहे थे, उन्होंने कहा कि पूरे झारखंड में Bokaro का नाम हमने रोशन किया है, हमने कई अवार्ड जीत के दिया है, हमारे बुंडू पंचायत में चले जाए बुंडू पंचायत स्मार्ट है। तो सिंह साहब कह रहे हैं कि सारा काम हम लोगों ने इस क्षेत्र में किया है, तो सारा काम जब वो कर दिए तो आप जब प्रमुख थे, आपकी जो घर के परिवार के लोग भी प्रमुख रहे हैं, महिला क्या नाम बताया आपने, सीमा देवी जी भी प्रमुख थी, तो वो क्या कर रही थी जब सब काम सिंह साहब ने ही कर दिया, सारा अवार्ड सिंह साहब ने ही ले लिया?
सीमा देवी। देखिए, ये यहाँ जितने भी प्रत्याशी हैं लोगों के अपने अपने दावे हैं और दावा करना और ये सच्चाई जमी पर जो है ये दोनों में अंतर है। अगर वो दावा कर रहे हैं कि ये सारा काम वही किए हैं तो ये त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव बेनामी है। त्रिस्तरीय झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायती चुनाव हो रहा है, जिसमें प्रखंड स्तर का पंचायत चुनाव हो रहा है, जिला स्तर का पंचायत चुनाव हो रहा है, ग्राम स्तर का पंचायत चुनाव हो रहा है। तो जो उनके अधिकार क्षेत्र में था उन्होंने किया, और जो किया उनका जनता मूल्यांकन करेंगे। अगर स्वयं से मूल्यांकन करें तो इसका कोई महत्व नहीं है। हमने अपने प्रमुख काल में जो प्रखंड स्तरीय पंचायत समिति थी, जो ब्लॉक स्तर का पंचायत था, उस क्षेत्र में हमें, हमारे क्षेत्र में जो भी काम आए वो हम लोगों ने किया है। इस काम में हम लोग जो काम किए हैं वो दिखता है।
अच्छा मनोज जी, एक आरोप और आप पे बड़ा लग रहा है कि चुनाव अभी शुरू हुई है और जो जीतने वाले प्रत्याशी हैं उन तक आपका टेलीफोन पहुंच जा रहा है कि आप चुनाव जीते, हम आपके साथ हैं, मतलब एडवांस बुकिंग शुरू हो गई है।
नहीं नहीं, ऐसी नहीं है। वो देखिए, हम 10 साल हम लोग प्रमुख रहे हैं। Bokaro में पंच जिला परिषद की बैठक होती थी, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनसे मेरा व्यक्तिगत लगाव है।
अच्छा, ए, एक मेरे जो बहुत करीबी है उन्होंने कहा था कि जब जब जाऊंगा आपके पास तो ज़रूर पूछूंगा, लेकिन आप ही मिल गए तो पूछ लेता हूं। मुझसे कहा लोगों ने कि जब मनोज गुप्ता ने इतना काम किया तो मनोज गुप्ता ने क्यों चुनाव नहीं लड़ा, भाई को क्यों इन्होंने चुनाव लड़ा दिया, क्योंकि इस बार जनरल है तो आपको सब जानता था, आपने विधानसभा भी लड़ा है, चुनाव का आपको अच्छा आइडिया था, तो आपने भाई को क्यों चुनाव में उतारा, खुद क्यों नहीं चुनाव लड़ा?
देखिए, इस प्रश्न का उत्तर मैं देता हूँ आपको। एक्चुअली 2011 में जब मैं प्रमुख बना 2016 तक मैं प्रमुख रहा, लेकिन इस दरमियान मेरे बहुत सारे बिजनेस के प्रोजेक्ट जो थे वो पेंडिंग पड़े थे और मुझे लगा कि अगर मैं राजनीति में ही आगे बढ़ता हूँ तो ये सारे बिजनेस हमारे पेंडिंग पड़ जाएंगे और मैं फिर बिजनेस को आगे नहीं बढ़ा सकता हूँ।
तो सुना आपने, ये मनोज गुप्ता हैं जो संजय गुप्ता के भाई हैं, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि इस मकान को और मेरे पैसे के रुतबे को जिस तरह गलत तरीके से मेरे मित्र प्रस्तुत कर रहे हैं, उन्हें यह भी बताना चाहिए कि इसी जिला परिषद क्षेत्र में मेरे पूर्वजों ने यहाँ जिंदगी गुजारी है और दाने दाने के लिए हम मोहताज थे। तौर पे उन्होंने कहा है कि हमने अपने भाई को चुनाव इसलिए लड़ाने के लिए भेजा है कि Bokaro जिले में हमारा संबंध है और आने वाले समय में ये संबंध आपको दिखेगा। हिमांशु जी, अगर मेरे भाई चुनाव जीतते हैं तो जिला परिषद चेयरमैन का हम दावा नहीं ठोक रहे हैं, हम उन्हें बनाकर दिखाएंगे। अब तो आने वाला समय बता पाएगा कि मनोज गुप्ता के चेहरे पे जो कॉन्फिडेंस दिख रहा है, ये कॉन्फिडेंस कितना बरकरार रह पाएगा। कैमरामैन देवेंद्र के साथ जीपी हिमांशु, पेटरवार।